भारतिय जनता पार्टी के नेता नरेंदर मोदी जी ने सेना के सन्मान में निरे किया और 42,000 करोड से ज्यादा रासी दुनिया में अस्तिर्ता बड़ी चाहे युक्रेन हो यमन हो चाहे कोरोना में दुनिया भर में बस्ते हुए हमारे भारतियों हो नब्बे से ज्यादा युक्रेन से उडाने करे कर दोनों राष्टा द्यक्षों से बात करकर तीन दिन तक युद्ध बंद करकर 23,000 भारतियों को घर पे लाने का काम नरिंद्र मोगी से ओपरेट्शन राहत 5,000 भारतियों और 2,000 विदेशी नागरिकों को वहां से यमन से निकाला और 2,000,000 उडानों के माध्यम से 2,97,000,000 मतलब 3,000,000,000 करीब व्याक्षियों को सकुसल कोरोना के वक वंदे भारत मिशन के तहद वापिस दाने मनेवर चीन की सीमा पर हमारी आल्टी आर्टीलरी न पहुंचे ऐसी स्तिती थी रोडी नहीं बनाये थे नक्षा ही देखते रहते थे नरिंद्र मोधी जी और राधनाजीन की टुकडी ने सीमा के अंतीम गाउं तक भारत के प्रथम गाउं में रोड पहुंचाने का वाइबरन्ट विलेज के माध्यम से गाउं खाली न हो इसकी चिन्ता मनेवर नरिंद्र मोधी जी लेगे मनेवर किसानों के कल्यान के लिए धेर सारे काम करें बजेट में छे गुना वरुद्धी करी जिरा सुनो भई सुरेश आप लोग 21,900 करोड रुपिय का छोड़ कर गए थे कितना छोड़ कर गए थे बही 21,900 करोड अब ध्यान से सुनना 21,900 करोड को 6 गुना बढ़ा कर 1,25,000 करोड रुपिय का बजेट मनेवर खाद्ध्यान का उत्पादन 265,000,000 टन से बढ़कर 22,23 में 323,000,000 टन रेकोर्ड उत्पादन प्रदान मंत्री किसान सन्मान योद्ना मैं आगे बात कर चुका हूँ 14 करोड लोगों को 6,000 रुपिया 2,41,000 करोड रुपिया और MSP MSP बहुत चिल्लाते रहते हैं मैं आपको पूछना चाहते हूँ मनेवर आपके माध्यम से जो अविश्वास प्रस्ताव लेकर आए हैं उनको मैं MSP के बारे में जरूर पूछना चाहता हूँ कि भईया आपने MSP की कितनी खरीदी की थी और MSP के रेट में कितनी बड़ोत्री की थी जरा हिसाब किताब लेकर जनता के सामने जाई है मगर नहीं जाएंगे बेटे बेटे बोले रगें MSP MSP का क्या हुआ मैं बताता हूँ सत्य क्या है और मैं इस सदन के माध्यम से देश की जनता को और 14 करोड किसानों को कहना चाहता हूँ कि आपके घर में सबसे ज़्यादा MSP और MSP पर सबसे ज़्यादा धान खरीदने का काम कोई एक सरकार ने किया है तो नरे हो मानेवर दान की खरीदी पहले ध्यान से सुनना सभी सभासदों को मेरा विननती है ध्यान से सुनिये ध्यान की खरीदी 475 लाख मेट्रिक टन मन मौन सिंग जी ने अपने अंतीम साल में की मैं फीर से आकड़ा बोलता हूँ 475 लाख मेट्रिक टन नरेंद्र मोधी जी ने अंतीम खरीदी 896 लाख मेट्रिक टन 88 प्रतिसाथ की वृत्ती मानेवर और लाभार्थी किसान पहले 76 लाथ थे अब 1 करोड 31 लाख लाभार्थी मानेवर गेहू की खरीदी MSP पर खरीदी इसके अंदर मन महौन सिंग जी और इनकी UPA की सरकार 251 लाख मेट्रिक टन छोड़ कर गए थे 251 लाख मेट्रिक टन अब नरेंद्र मोधी जी ने 251 लाख मेट्रिक टन से बढ़ा कर 433 लाख मेट्रिक टन और पहले गेहू 20 लाख किसानों का खरीदा जाता था अब गेहू 43 लाख 43 लाख किसानों का खरीदा जाता था साथ 5 साल बाद भी उड़ाएंगे समद नहीं पड़ी है मानेवर हम कहते थे किसानों का आई दो गुना करेंगे हमारा मजाग उड़ाया जाता अब मैं बताता हूं मानेवर मोधी जीने नेनए कर दिया कि किसान की आई से मतलब खर्च से लागत से 50 प्रतिसत कम से कम MSP रख बड़ा अइतियासिक किसान हिस्ते से लिन है मानेवर धान की MSP जो 1310 मैं फिर से एक बार ध्याना क्रिश्च करना चाहूंगा मन मोहन सिंग जी UPA सरकार जिनको हम पर अभिश्वास वो UPA सरकार धान के MSP 1310 छोड़ कर गई कम खरीते थे मगर रेट 1310 था हमने ज्यादा खरी 1440 मानेवर गेहू 2013-14 में 1400 रुपया MSP छोड़ कर गए थे डाक्टर मन मोहन सिंग UPA और आज आज 2013-14 में 1400 से बढ़कर 2125 रुपया MSP कर देखा थे हमने गेहू ज्यादा भी खरीदा और गेहू का दाम भी ज्यादा थे है मानेवर ये ना ही किसान हीते सी है ना एक घरीब हीते सी है ना एक पिछडा हीते सी है उनको अपने परिवारों के अलावे किसी का ध्यान देखा और इसलिए मोधी जी ने आज का है नो तारीक को आज का है नो अगस्त को परिवारवाद वी जी ब्रस्टाचार और थुष्टी करण मानेवर मानेवर मैं देश की आंत्रिक सुरक्षा के प्रति आपका ध्याना कूश्ट करना चाहता हूं भाई अभी भी सत्तेता सिकारों नहीं तो जो होए उसके भी आधे हो जाओ मानेवर मैं देश की आंत्रिक सुरक्षा के प्रति इस देश की जनता का आपके माध्यम से मानेवर पिये फाई कई सालों से देश को तोड़ने की देश की जन सांखी की बदलने की और देश के अंदर आतंकवाद के बीजबोने का काम कर रही थी एक दिन एक ही दिन में सितंबर 22 में 15 राज्यों में 90 से ज्यादा अर्स्थानों पर रेड करकर पीए फाई पर बैन लगाकर जेल की सलाखों को पुछे दाले मानने वर देश भर में पीए फाई को हमने बैन किया दुनिया भर में भागे हुए गुनेगारों को आज वापिस लिया जाता है एना ये के 9 घंगोर आतांकवादी कृत्य करने वाले लोगों को दुनिया भर से चुन उठा कर हम वापिस लाए और छे राज्यों की पुलिस को भी उनको वापिस लाए सचिन बिष्णोई सीदू मुसा वैले की हत्या का आरोपी था उसको भी वापिस लाए और तवरुर राना का भी केस अंतिम सुनवाई तक पहुँचा है मुझे भरोसा है बहुत कम समय में बॉम्बे के बम हमले के आरोपी राना को भारत की कानून की अदालत के प्रहेत ला वो तिनों मामलों को हमने एनाईय को सौपा है और मानेवर लगभग लगभग मैं यूए पीए को कठोर करने का नीड़ बील लेकर आया था यहाँ पर और उस सदन में दिखविजय सिंग कहते थे इसका दुरुपयोग होगा मैं आज सदन को बताना चाहता हूं विपक्स को भी बताना चाहता हूं यूए पीए का उपयोग टेर्रिस्ट कृत्य करने वाले खिलाप इनके खिलाप होता है हम किसी को डरने की जरूरत नहीं है उस वक्ड़ में नहीं समझ चाकता था आपको क्यों डरन लगभग पर नहीं है लगभग लगभग चौपन व्यक्तियों को हमने यूए पीए के तहट आतांकवादी घूसिक किया इंटरनेशनल माननेता लाए है और एक में भी विवाद नहीं हुआ है कोई राज़ितिक बुरुक्योग मानेवर नहीं है 2014 से गुरु मंत्रा लेके अधिन पहले स्रीमान राधनार जी थे अब मैं गुरु मंत्री के रूप में काम कर रहा हूँ नार्कोटिक्स पर जीरो टॉलरंस की नीती को हमने अपना है एनकोड 2019 में बनाए गया फिर इसको चार्ज तरिये किया गया एनकोड पोर्टल डेटा इंटिग्रेशन और नौलेज मैनेजमेंट सिस्टिम के पोर्टल बनाए गये मादक पदात की तस्करी के विश्तुरु जांच के लिए जेसी सी जिसमें धेर सारे डिपार्टमेंट और सरकारे होती है इसका गठन किया गया डेडिकेटेड एंटी नार्कोटिक्स टास्पोर राज्यों में बनाई गई राष्ट्रियर नार्कोटिक केनाइन फूल की स्तापना की गई और पच्चतर वे सतंतरा दिवस्ते मौके पर एक लाग पैंसट हजार किलोग्राम नार्कोटिक्स को जलाया गया और अब वो टोटल आजादी के अमरूत महुतसव के एक वर्स में दस लाग करोड़ दस लाग किलो पहुंच जाए अब मैं जो गोगाई जी कहते थे इसका जवाब नहीं रखते हैं आंकड़े बेसर्म होते हैं और आंकड़े हमारे कामों से खड़े होते हैं आंकड़ों को बाद में बढ़ला भी नहीं जा सकता है अब 2006 से एक सरकार्ती यहां UPA की सरकार्ती जिसको हम फिर थुड़ा अविश्वास है 2006 से 2013 का समय उनका ही था उसमें क्या होता है जबत की गई ड्रग एक लाख बावन हजार किलो थी मैं फिर से सदन का और सदन के माध्यम से देश का ध्याना क्रिश्ट करना चाहता हूँ जबत की गई ड्रग एक लाख बावन हजार किलो थी और 2014 से 22 तक एक लाख बावन हजार करोड से बढ़कर तीन लाख तीहतर हजार किलो ग्राम ध्रग हमने जब गोगाई जी 181 प्रतिसत 181 प्रतिसत बुद्धी हुई और कीमत गाजा पकड़ लेना भांग पकड़ लेना एक बात है जो महेंगे और सरीर को ज्यादा नुकसान करने वाले और पैसे की दृष्टी से नुकसान करने वाले जो नार्कोटिक्स के पदार थी वो किमत से आड़े मनेवर 2006 से तिरा में मान्यवर्थ 2006-03 में 768 करोड की ड्रग पक्रिए मैं फिर से रिपोर्ट करूँगा 768 करोड जिससे UPS सरका संत्रूष थी उन्होंने अपने रिपोर्ट कार्ड में भी लख्या था और 14-22 तर एकदम वही कालखन 768 करोड और 14-22 में 18,000 करोड रूपे की ड्रग को नरेंद्र भूजी सकता है और यह हम पर सवाल में इसलिए मैं कहता हूँ कि आपको भरोसा नहीं है मगर देश की जनता को विश्वार से पूल मामले 1257 दर्च किये थे अब 3700 अब इन्हों ने कल यहां ग्यान बाटा कि पहले 1257 थे अब दीखे बढ़ गए 3700 हो गए भई नार्कोटिक्स के खिलाब केस अच्छे है या बूरे माले देना हम पकड़ते थे पकड़ते हैं आप पकड़ते ही नहीं थे चलने देते थे हमने पकड़ना सुरू किया इसलिए 1257 से बढ़कर 3700 केस हो गए और गिरबतारिया आपने 1363 की थी हमने 500 गिरबतारिया करी थे मान्यवर तोल फिर नंबर भी करा आप मान्य सदश्यों सभा की समति हो तो ग्रव मंति जी के भाशन की समाप्ति तक सभा की कारवाई बढ़ा दी जाए मान्यवर तीन करोड युवा और दो करोड महिलाओ को नसा मुक्त अभ्यान में अलग अलग विभागों के समाज कल्यान विभाग महिलाओ और लगबग लगबग साड़े 9 करोड लोग तक इन सामुक्त भारत अभियान की सपत और टोल फ्री नंबर पर मिस्वाल करने की पहुँच बड़ी है मन्यवर यह हमारे प्रयासों को दर्साता है इसलिए मैं कहता हूं कि भले आपको विश्वास हो देश की जनता को विश्वास ह मन्यवर इस देश की आंत्रीक सलामती की धुरूष्ट्री से त्रीन बड़े होट स्पॉट माने जाते हैं एक कस्मीर एक वामपंथी उग्रवाद का क्षेत्र और तीसरा नौर्थ हिस्ट और सालों तक कॉंग्रेस की सरकार रही यह चलता रहा आज मैं पर्ष्ट रूप से सदन में कहना चाहता हूं कि कस्मीर की समस्या वाट बेंग की रादिती और समस्या से आंख बुलना था कस्मीर की समस्या सरकारों का डूल मुल रवया था कस्मीर के अंदर 2014 से हमारी नित्यों में परिवर्तन आया मैं फीर से एक बार कहना हूँगा मानेवर मैं फिर से एक बार करें